दोस्तों, Study Portal में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, सीटेट के लिए सीबीएसई की तरफ से एक नोटिस आया है, पब्लिक नोटिस, जिसको आप देख सकते हो 16/12/2021, 16 तारीख को आज ही ये नोटिस आया है। इसके अकॉर्डिंग जो सीटेट का एग्जाम होना था उसमें कुछ फेरबदल हुए हैं, कुछ दिन का पोस्टपोन किया गया है, कैंसिल किया गया है, आगे बढ़ा गया है। The Central Board of School Education Secondary Education यानी सीबीएसई ने टीसीएस को जिम्मेदारी दी थी सीटेट का एग्जाम करवाने की, कंप्यूटर बेस्ड यानी online exam all over India के अंदर 16 दिसंबर से 13 जनवरी तक। MSTCS Ltd has reported that the examination of paper in the first shift on 16 December 2021 has been conducted successfully across the country. TCS ने बोर्ड को बताया कि 16 दिसंबर को जो पहली शिफ्ट का पेपर था वो पूरे भारत में सक्सेसफुली करवा दिया गया। The schedule second shift paper 2 examination could not be completed due to unexpected technical requirement. कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स की वजह से या कुछ अनएक्सपेक्टेड टेक्निकल रिक्वायरमेंट की वजह से पेपर 2 जो है वो नहीं करवाया जा सका। MSTCS Ltd is working to ensure that the issue are addressed on priority. और टीसीएस कोशिश कर रही है कि इश्यू को प्रायोरिटी बेस पर रिजोल्व करने के लिए आगे बढ़ा जाए। In view of the above, इसको आगे देखते हुए the examination of shift second paper 2 of 16 December 2021 and both the shift of paper 1 and 2 schedule to be held on 17 दिसंबर, यानी 16 दिसंबर को सेकंड शिफ्ट और 17 दिसंबर का पहला और दूसरा दोनों शिफ्ट को have been postponed, इनको पोस्टपोन कर दिया गया है। The next date of examination for these candidates, in candidates के लिए जो अगली डेट होगी वो उसको जल्दी ही नोटिफाई कर दिया जाएगा या आपको बता दिया जाएगा टीसीएस से कंटेक्ट करके। Inconvenience caused to the candidates is sincerely regretted, यानी एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि जो समस्या हुई उसके लिए खेद जताया गया है। The examination shift starting from Monday 20 दिसंबर, यानी 20 दिसंबर सोमवार से एग्जाम जो है will be conducted, उनको करवाया जाएगा जैसा शेड्यूल था उसी के according. The candidate are inform to appear in the examination at the respective centre accordingly. जो कैंडिडेट हैं वो जहां पे उनका सेंटर जो आना है, जो आया है उसके पर पहुंच जाए टाइम पर, आगे कोई दिक्कत नहीं होगी। यानी 16 तारीख का सेकंड शिफ्ट और 17 का फर्स्ट और सेकंड दोनों शिफ्ट को पोस्टपोन कर दिया गया, जिनकी डेट जल्दी आ जाएगी। बाकी वाले बच्चे तैयार रहें, तैयारी करते रहें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सीटेट की सारी की सारी पीडीएफ हैं, उनको जाकर डाउनलोड कर लीजिए। शॉर्ट नोट्स की पीडीएफ हैं, उनको जल्दी डाउनलोड करके पढ़ लेंगे तो 2-3 दिन में आपका सिलेबस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। धन्यवाद।